हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब लोग I hope you all are doing great तो चलिए फ्रेंड्स आज आपको सब कुछ के बारे में बता रही हूं ठीक है तो यह आज ग्रिच यूज करेंगे यहां फैप ब्लीच फ्रैन बहुत ही पुरानी कंपनी बहुत ही प्रॉस्पर सब्सक्राइब कर और तो वह भी दिखाती हो और अगर इसकी पैकेजिंग के बात करें तो बाहरे ब्रीच होता है जो भी हमारे चहरे के अंचा हिबाल है जिने हम चुपाना चाहते हैं यह हलका करना चाहते हैं तो उसके लिए हम bleach करते हैं, वैसे तो face में कुछ लोग wax से भी अपने चेहरे के बालों को हटाते हैं, यहां फिर razor भी करते हैं, तो उन सब से जो bleach है, थोड़ा सा safer तरीका है, सिर्फ इसमें जो activator की quantity है, उसको हमें कितना मिलाना है, सिर्फ इस बात का हमें ध्यान रगना होत होता है, इसके इलावा जो है cream होता है और activated होता है, उन दोनको mix करना और अपने हमें जो हमारे यहां side के बाल राक होते हैं, यहां पर चिंद पे होते हैं, किसी के forehead पे होते हैं, कई बर आंकों के पास में होते हैं, तो जहां पर भी है उनको यह हलका करता है, गोल्डन सा करत है, पर यह तो one time use है, तो एक ही बाल में खत्म हो जाएगी, हमारे sparkling shine है इसमें, इसमें लिखा गी हो है one use, no added ammonia, और five glow in 15 minutes, 15 minutes में glow आ जाएगा, ग्रीच को न सिर्फ 15 minutes से जादा नहीं लगाना, और जब भी हम लगाते हैं, मैंने कम से 500 से जादा वीडियो अप्लोड करेंग तो ठीक है, तो इसमें जो है न ब्लीच का, जैसे इसमें लिखा हुए 15 minutes तक लगानी है, तो 15 minutes लगानी का मतलब यह है, कि सबसे पहले तो ब्लीच जैसे ही हम apply करना शुरू होते हैं, brush से कर रहे हैं, यहाँ पर सबसे last में लगाएंगे, गाल हमारे सबसे जादा सॉफ्ट ह होते हैं, sensitive होते हैं, और दूसरा यहाँ पर बाल ही होते हैं, जिनको हमें क्या करना पड़े हैं, गालों पर सबसे कम बाल होते हैं, इधर सबसे जादा होते हैं, तो जैसी bleach start करेंगे, यहाँ पर apply करेंगे, इधर apply करेंगे, इधर apply करेंगे, फॉनेट पर apply करेंगे, नोस प हमेरे एक्टिवेटर की मात्रा भी बहुत ही कम होनी चाहिए और दूसरा क्या है कि सास ले लू है और जहां पर सबसे लास्ट में ब्लीच करें और उतार हमें सबसे पहले और यहां से यह जाण वह दून पहलों कि लाजसिया हें कहिता है कैसे और धुधर आप्लिच हमेरे तो सबसे को उतार लो क्योंकि यह मतलब यह थाiger और अगर आप पहली बार ब्लीच कर रहे हो तो हमेशा यहां हाथ पर करके देख लो ब्लीच एक्टिवेटर को मिक्स करके यहां पर करके देख लो कि कुछ ज्यादा इचिंग इचिंग से तो नहीं हो रहा दाने से तो नहीं हो रहे अगर यहां पर ही सूट नहीं कर रहे हैं ब्रीच तो फेस पे तो बिल्कुल नहीं करेगी फिर्स टाइम कर रहे हो तो दो चरबार हमने कर लिया फिर तो में आइडिया हो जाता है कि हाँ हमें हो जाएगे इस वाली ब्रीच के अंदर क्या क्या है वो दिखा पी हो सारी इंफर्मिशन ऐसे कार्टबोड पे दोने रिख हब क्या कितनी क्री और क्या क्या चीज है इसके अंदर सब कुछ समय में आतरा है इसमें दिखाथिमें इसके अंदर क्या किया है सबसे पहले तो हमारा क्रे destrait होता है जो हम्मिक्स करेंगे एक्टि डेन अ तो यह वन टाइम यूज के लिए एक ही बार में हमारे फेस पर गर्दन पर आगे पीछ अच्छी कासी लग जाएगी जितनी क्वांटिटी यह इसमें यह सही है अब हम से भी ब्लीच करा सकते हैं हमारे फीटर में सारे होते हैं और व्यूटिकर को ढ़िए जिसको भी जॉइन और और ऑॉनलाइन वह भी जॉइन कर सकते हैं यह साथ में इसमें एक्टी वेटर है के हैं the motivator पॉड़र की फ़ॉम में होता है नमक उस तरीख के नो एक टीवेटर नहीं है तो हमारा पुरा लग जाएगा लिगे एक चमच भर की ना थे चुटकी भरी ड़र बसके МУЗЫКА कि अदर तो प्लास्टिक के बरतन में यहां फही जाओ के बाउल में मिक्स करेंगे चील का कॉपर का इस तरीक़े आर्बॉनियम का इस तरीके चीजों में यूज नी करेंगे क्योंकि इसमें क्रीम और प्लास्टिक का बाउल यहां फे कांच का बाउल अच्छा है मैनुर दिया हुआ है इसके अंदर किस सरी से ब्लीच करनी है क्या है सारा यह इसमें अपसे पढ़के भी कर सकते हैं अगर पहली बार कर रहे हो तो और दो चाबार कर चुके हैं तब तो हमें मैं खुदी आइडिया होई जाता है सारा यह और सबसे अच्छी बात है मैं खुद रहान रहेगी मैंने अभी खोल के देखा था इसको तो मैं हरान रहेगी इसमें जो है इन्होंने पोस्ट ब्लीच क्रीम और प्री ब्लीच क्रीम भी दिया है मतलब 45 रुपेज में तो सच में इस तरीके से हैं तो बहुत ही पढ़ी है क्योंकि कहीं पर ही हम अगर फेस पे ब्लीच करते हैं तो उससे पहले अकर हम नहीं प्री प्लीच क्रीम लगा लिया यह सबसे स्टाटी में अच्छी दार से मूद हो कि आ जाएंगे फेस वाश कर लेंगे उसके बाद में प्री ब् सेंसीशन होती है न वो इतनी ज्यादा नहीं होगी तो अच्छी अलकील के हाथों से स्की मसाज करें क्योंकि फिंटर्स में क्यों होता है सकीन ड्राय होती है सकीन ड्राय होती है उसमें ब्लीच करेंगी हैं तो बहुत जाएदा से अवर जैसे फट हुईええसके पहले में उस नकसान संक उरेस हमारी स्कीन पर थी नुख्सान करता है इसलिए इन्होंने पोस्ट ब्रीच क्रीम भी दिया है, ब्रीच करने के बाद भी हलका सा नरिशिंग क्रीम की तरह यह होगा, इससे हलकी हलकी सी मसाज करनी है, इसको रहने देना है, फिर साफ नहीं करना है, इसको ब्रीच और एक्टिवेटर जब मिक्स करें तो सारा साफ करन अगर कभी किसी को लाल लगता है ना तो पपीता ना फटाफट पपीते का चिल का जाए उसको अपने फेस पे रब करो आइस वगरा को गर्मियों का टाइम में तो आइस को भी रब कर सकते हैं कपड़े में रैब करके एंटीशु पेपर में सॉफ्ट सा बैट टीशु पेपर में रैब करके भी हम उसको मिक्स करके कह रही है कपड़े में लपेट के अपने फेस पे आइसिंग मसाज भी कर सकते हैं एक इस तरह के तो चुटटे आइस रोलर भी आते हैं उससे भी आइस से मसाज करने तो एक ठंडा सा कुलिंग इफेक्ट आए और जब हम ब्रीच को सा प्रिश का बहुत ही रहता है नो बहुत भी कई सदना पता बहुत ज्यादा इयर करना है । इस दो पहले तीन मेहें इक बार करती थी। अब उ में साबİ-ज्मीने मेरा बहुत ही कम और अगल को म näघर मीनी करती रहती तो पर यह कि साइट के बाल हैं जो ब्राउन होते हैं तो इनको हलका दिखाने के लिए तो हमें ब्लीच करना पड़ेगा यह हमारा नेचरल रेमेडी से साइट के बाल तो हमें नहीं हो सकते हलके रंगे तो यह स्पेचुला से इसके अंदर से भी निकालना वैसे तो स्टोर कर के रख दिया तो खराब हो जाएगी वह ब्रीच उसको यूज भी नहीं करता चाहिए बाद में इससे लेटर अगर कोई और भी आपकी क्वेरी है तो आप डेफिनेटली मुझे मैं कमेंट कर सकते हैं उसमें पूछ सकते हैं इंस्टाग्राम पे रॉयल अंडरस्कोर इसली जोगे कर सकते हैं बहुत ही कम रेट्स में और बहुत ही बढ़िया तरीके से पूरा फुल ट्रेंड करके इतना बढ़िया टेंड करेंगे कि आप अपना पार्लर भी स्टार्ट कर सकते हो अपना फ्रीलांसिंग कर सकते हो और इसके अलावा अपना जॉब भी कर सकते ह तो बहुत ही बढ़िया, all the best for your future, bye, take care